मुझे लगता है कि अशोक चौधरी को भी पता है कि वो जो कहना चाह रहे थे, अगर सब जाति के हिसाब से देखा जाए तो अशोक चौधरी कितना गलत बोल रहे थे और उसका कोई मतलब नहीं था। और आप ये देखें, चूंकि जहानाबाद में अशोक चौधरी का भी इंटरेस्ट है, बरबीघा में अशोक चौधरी का भी इंटरेस्ट है, और क्या इंटरेस्ट है कहिए तो मैं बता सकता हूं। आखिर उनकी पार्टी का ही विधायक है ना सुदर्शन। सुदर्शन और अशोक चौधरी में क्यों नहीं पटता है? कहा जाता है कि बरबीघा से सायन कुणाल चुनाव लड़ेंगे, अशोक चौधरी ऐसा चाहते हैं, इसलिए वो बरबीघा अक्सर जाते हैं। कहा जाता है जहानाबाद से एमपी के टिकट का अशोक चौधरी ने खुद कहा है कि हमने चंद्रवंशी जी का विरोध किया था, लेकिन पार्टी ने तय कर लिया तो हमें उनको वोट देना चाहिए। पर यह स्थिति तो हर जगह नजर आई। क्या JDU के जो वोटर माने जाते हैं उन्होंने ललन सिंह को वोट दिया था क्या मुंगेर में? एनडीए के जो वोटर माने जाते हैं, क्या गिरिराज सिंह को उन लोगों ने वोट दिया था क्या? अगर वो दिए होते तो गिरिराज सिंह और ललन सिंह की जीत इतने कम वोटों से तो नहीं होती। तो इसीलिए कास्ट डायनेमिक्स भी तो एक चीज है। और लालू प्रसाद जी ने जो चाल चली, कई जगह कुशवाहा को उतार दिया, तो जो JDU का कोर वोटर था वो तो टूट ही गया। सवाल यहां पर यह उठ रहा है, रवि उपाध्याय जी भी जुड़ गए हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सवाल यह उठ रहा है कि एनडीए अपने कोर वोटर को जब तक साथ नहीं जोड़ लेगी तब तक यह सोच लेना कि हम 120 पर पहुंच जाएंगे असंभव है। ये ये पहुंचना बहुत मुश्किल है। आप आप खुद कह रहे हैं तीन बार नहीं गए, चार बार नहीं गए, तो अरे भाई नहीं गए तो हार गए ना वहां पर, नहीं गए तब हार गए, और ऐसे बोलिएगा तो कैसे जीत जाइएगा? यह भी तो बात है। छह महीने पहले तक, लोकसभा चुनाव से छह महीने पहले तक ललन सिंह क्या बोलते थे, और जैसे ही एनडीए में आए ललन सिंह की भाषा बदल गई, और ललन सिंह से ज्यादा वहां के लोगों ने प्रचार करके, कैंपेन करके ललन सिंह को जिताया। रवि जी, आपसे बड़ा सीधा सा सवाल है, JDU Mission 120 लेकर के चल रही है और अब प्रदेश में जनसुराज पार्टी भी है, वो भी चुनाव लड़ेगी, ओवैसी भी सीमांचल में एक्टिव दिखेंगे। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या तीन नंबर की पार्टी एक नंबर बन सकती है? क्या इसकी गुंजाइश आपको दिखाई दे रही है?
पंकज जी, जिस तरीके से अशोक चौधरी जो बयान दे रहे हैं, उससे आपको लगता है क्या कि एक नंबर की पार्टी बन जाएगी? जो एक जो कोर वोटर है एनडीए के लिए मरने और मारने की स्थिति में भूमिहार समाज रहता है, और उसको आप जिस तरीके से माने बिलो द बेल्ट बात कर रहे हैं, और आप अपनी पार्टी के आप बड़े नेता हैं, कद्दावर हैं, nitish kumar के किचन कैबिनेट के आप सदस्य हैं, जो चार लोग हैं उसमें से आप एक व्यक्ति हैं, तो वो और आप अपनी बड़े जब नेता होते हैं तो आप सबके लिए रोल मॉडल होते हैं, तो आप रोल मॉडल होकर के और भूमिहार समाज को इस तरीके से आप जो सो बद जुबानी हम कहेंगे तो गलत नहीं है, और वो आप बोल रहे हैं तो ये क्या दर्शाता है और कैसे आप चाहिएगा कि जो है सो भूमिहार समाज आपके साथ में चले और 120 जो तीसरे पायदान पर है एक पायदान पर, तो यह नहीं होने वाला है। अशोक चौधरी कोई को, की पहचान है क्या अपने अपने जो बरबीघा जहानाबाद जो उन पूरे इंटरनेशनल के वो कुछ हो जाए, लेकिन देखिए वोट उनके पास है क्या? जिस समाज में से आते हैं उस समाज का वोट है उनके पास, ये तो सबसे बड़ी बात है। वो ठीक है ऊपर एमएलसी रहे उनके लिए वह ठीक है, लेकिन जिस तरीके से बोल करके वह एक ए, समाज को टारगेट कर रहे हैं यह, और देखिए nitish kumar कभी भी समाज और जात पात में इस तरीके से नहीं रहे। यह nitish kumar को कहीं ना कहीं इन लोगों ने इस तरीके का बयान देकर के nitish kumar को बैकफुट पर ढकेल दिया है। वो कह लीजिए, मनीष वर्मा से ही बात करिए, मनीष वर्मा से ही आप पूछ लीजिए कि क्या वो, देखिए ये निश्चित रूप से अशोक चौधरी का जो बयान आया है, जिस तरीके से उन्होंने एक समाज को जहानाबाद को लेकर के वो, और उनका दर्द कहाँ है यह आप भी समझ रहे हैं पंकज जी। उनको बरबीघा चाहिए, उनको शेखपुरा चाहिए तभी, और, और ये अब ये कहना कि बेटी और रोटी दे दिए हैं, अब बेटी तो बेटी और रोटी का मतलब ही थोड़ी है कि आप सबको कुछ ना कुछ बिलो द बेल्ट बात बोलते चलिएगा। संजय जी बैठे हुए हैं, संजय जी से आप पूछिए, या डॉक्टर संजय कुमार यह भी कुछ बताएंगे, यह तो उधर के रहने वाले हैं जहानाबाद के। जितनी बात हम कह रहे हैं उससे ज्यादा बात इनको भी, इनके पास भी ये, ये खबर है कि अशोक चौधरी वहां को जहानाबाद का प्रभारी बनाया गया है और जो प्रभारी होकर के इस तरह की बात करेगा और, और भूमिहार समाज का वोट ले लेगा आने वाले, और चार महीने बाद अब चार सीटों पर अभी होने वाला है उपचुनाव विधानसभा का, और वह विधानसभा के वहां पर भूमिहार भी वहां पर डिसाइडिंग फैक्टर होंगे। तो आप इस तरीके से देखिए, ये अशोक चौधरी किस लिहाज से और कैसे बोले, यह पार्टी को मजबूत करना चाह रहे हैं या तीन नंबर पर ही बनाए रखना चाह रहे हैं, या तो हम अब तो वही बता सकते हैं हमसे बेहतर।